नमस्कार, welcome to career education. Career education में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग Practice Set 66 यानी कि 66 नंबर पर बात करेंगे, जिसमें Railway का Previous Year Question रहेगा। हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुने, Railway का Previous Year Question रहेगा। दोस्तों इस चैनल पर टोटली Previous Year Question ही कराया जाता है। आप कोई भी एग्जाम्स का तैयारी कर रहे हो, उस एग्जाम्स के Previous Year Question इस चैनल पर कराया जाता है। तो अगर आपको Previous Year Question का तैयारी करना है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर करके इस चैनल से जुड़िए और आप मेरे साथ Previous Year Question का तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों, चलिए बिना देरी किए हुए क्वेश्चन देख लेते हैं। एक नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि मानव प्रजनन प्रणाली का कौन सा हिस्सा मां के रक्त से भ्रूण को पोषण प्राप्त करने में मदद करता है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि मानव प्रजनन प्रणाली का कौन सा हिस्सा मां के रक्त से भ्रूण को पोषण प्राप्त करने में मदद करता है। तो गर्भनाल यानी कि प्लेसेंटा मदद करता है। कौन मदद करता है दोस्तों? गर्भनाल यानी कि प्लेसेंटा मदद करता है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों यह क्वेश्चन कितना इम्पोर्टेंट है आपको यहाँ से पता चल जा रहा होगा। देखिए यह क्वेश्चन कितना बार एग्जाम में रिपीट किया हुआ क्वेश्चन है। तो आप एक एक सवाल का इम्पोर्टेंट समझिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दो नंबर कह रहा है कि उस अंग का नाम दे जहां भ्रूण विकसित होता है। उस अंग का नाम दे जहां भ्रूण विकसित होता है। तो उस अंग का नाम है गर्भाशय। गर्भाशय में भ्रूण विकसित होता है। तो ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर जाइए, वहाँ Career Education सर्च कर करके उस ग्रुप में ऐड हो जाइए, वहाँ से आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। या मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दे दूंगा, वहाँ से भी आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तीन नंबर कह रहा है कि प्रोस्टेट ग्रंथि किसके नीचे मौजूद है। प्रोस्टेट ग्रंथि जो है वो किसके नीचे मौजूद हैं दोस्तों? तो मूत्राशय के नीचे मौजूद हैं। प्रोस्टेट ग्रंथि जो है वो मूत्राशय के नीचे मौजूद हैं। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चार नंबर कह रहा है कि मानव शरीर में प्रोस्टेट एक डैश है। मानव शरीर में प्रोस्टेट एक डैश है। क्या है दोस्तों? तो एक ग्रंथि है। मानव शरीर में प्रोस्टेट एक ग्रंथि है। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसे लगी। दोस्तों अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पाँच नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रजनन कोशिका है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन सी एक प्रजनन कोशिका है। तो युग्मक जो है एक प्रजनन कोशिका है। कौन है दोस्तों? युग्मक जो है एक प्रजनन कोशिका है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन छः नंबर कह रहा है कि महिलाओं में यौवन की शुरुआत किससे होती है? महिलाओं में यौवन की शुरुआत जो है वो किससे होती है दोस्तों? तो रजोदर्शन से होती है। महिलाओं में यौवन की शुरुआत जो है वो रजोदर्शन से होती है। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सात नंबर कह रहा है कि मादाओं में अंडाणु उत्पादन की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो अंडजनन प्रक्रिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? अंडजनन प्रक्रिया कहा जाता है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आठ नंबर कह रहा है कि डिब के साथ शुक्राणु का निषेचन डैश में होता है। डिब के साथ शुक्राणु का निषेचन किसमें होता है दोस्तों? तो फैलोपियन ट्यूब में होता है। डिब के साथ शुक्राणु का निषेचन फैलोपियन ट्यूब में होता है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नौ नंबर कह रहा है कि गर्भ निरोधक गोलियों में डैश शामिल होता है। गर्भ निरोधक गोलियों में क्या शामिल होता है दोस्तों? तो प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन का गौण मिश्रण शामिल होता है। प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन का गौण मिश्रण शामिल होता है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दस नंबर कह रहा है कि वृषण डैश में उदर गुहा के बाहर स्थित होते हैं। वृषण जो है डैश में उदर गुहा के बाहर स्थित होते हैं। तो अंडाकोश की थैली में उदर गुहा के बाहर स्थित होते हैं। किसमें होते हैं दोस्तों? तो अंडाकोश की थैली में उदर गुहा के बाहर स्थित होते हैं। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर कह रहा है कि निषेचन के परिणाम स्वरूप किस एक का निर्माण होता है। निषेचन के परिणाम स्वरूप किस एक का निर्माण होता है दोस्तों? तो युग्मनज का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? युग्मनज का निर्माण होता है। निषेचन के परिणाम स्वरूप किस एक का निर्माण होता है? तो युग्मनज का निर्माण होता है। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पुरुष में प्राथमिक यौन अंग कौन सा होता है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि पुरुष में प्राथमिक यौन अंग कौन सा होता है। तो वृषण होता है। कौन सा अंग होता है दोस्तों? वृषण होता है। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तेरह नंबर कह रहा है कि सीगैमी कहलाता है। सीगैमी क्या कहलाता है दोस्तों? तो एक शुक्राणु का एक अंडाणु से संयुग्मन को सीगैमी कहलाता है। सीगैमी कहलाता है, क्या कहलाता है? तो एक शुक्राणु का एक अंडाणु से संयुग्मन को सीगैमी कहलाता है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह नंबर कह रहा है कि गतिशील जीवाणु कोशिका को कहा जाता है। गतिशील जीवाणु कोशिका को कहा जाता है, क्या कहा जाता है दोस्तों? तो नर युग्मक कहा जाता है। गतिशील जीवाणु कोशिका को नर युग्मक कहा जाता है। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रह नंबर कह रहा है कि अंडा अंडाशय से कोख में किसके माध्यम से लाया जाता है? अंडा अंडाशय से कोख में किसके माध्यम से लाया जाता है दोस्तों? तो डिंबवाहिनी के माध्यम से लाया जाता है। अंडा अंडाशय से कोख में किसके माध्यम से लाया जाता है? तो डिंबवाहिनी के माध्यम से लाया जाता है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सोलह नंबर कह रहा है कि मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है दोस्तों? तो यकृत है। मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग जो है वो यकृत है। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्रह नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से शरीर की द्वितीय सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि शरीर की द्वितीय सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है। तो अग्नाशय ग्रंथि है। कौन सी ग्रंथि है दोस्तों? अग्नाशय है। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करने से पहले दोस्तों थोड़ा सा मैं क्वेश्चन को बड़ा कर देता हूं ताकि आपको पढ़ने में दिक्कत नहीं हो। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अठारह नंबर कह रहा है कि नमक का आयोडीनीकरण लोक स्वास्थ्य का मापदंड है जो रोकता है, जो किसको रोकता है दोस्तों? घेंघा रोग होने से रोकता है। मैं क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि नमक का आयोडीनीकरण लोक स्वास्थ्य का मापदंड है जो रोकता है, जो किसको रोकता है? तो घेंघा रोग होने से रोकता है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन उन्नीस नंबर कह रहा है कि किस हार्मोन द्वारा हृदय स्पंदन तथा रुधिर दाब बढ़ जाते हैं? किस हार्मोन द्वारा हृदय स्पंदन तथा रुधिर दाब बढ़ जाते हैं? तो एड्रीनल द्वारा बढ़ जाते हैं। किसके द्वारा बढ़ जाते हैं दोस्तों? एड्रीनल हार्मोन द्वारा बढ़ जाते हैं। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मैं क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूं। क्वेश्चन कह रहा है कि किस हार्मोन द्वारा हृदय स्पंदन तथा रुधिर दाब बढ़ जाते हैं? तो एड्रीनल हार्मोन द्वारा बढ़ जाते हैं। किसके द्वारा बढ़ जाते हैं? तो एड्रीनल हार्मोन द्वारा बढ़ जाते हैं। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बीस नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसकी कमी से व्यक्ति को घेंघा नामक रोग हो जाता है? चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि किसकी कमी से व्यक्ति को घेंघा नामक रोग हो जाता है। तो आयोडीन के कमी से, किसकी कमी से दोस्तों? आयोडीन की कमी से व्यक्ति को घेंघा नामक रोग हो जाता है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तो रहा नहीं दोस्तों, इतना क्वेश्चन मैं लेकर आया हुआ था। उम्मीद करता हूं कि सारा क्वेश्चन आपको याद हो गया होगा। दोस्तों अगर आपको सारा क्वेश्चन याद नहीं हुआ है तो आप इस वीडियो को फिर से देखिए, आपके लिए एक एक सवाल इम्पोर्टेंट है। मैं वही क्वेश्चन लेकर आया हुआ था जो आपके लिए अति आवश्यक प्रश्न है, तो आप एक एक सवाल का इम्पोर्टेंट समझिए और अच्छे से पढ़ाई कीजिए। ओके दोस्तों, आपसे मैं नेक्स्ट Practice Set में मिलता हूं। तब तक के लिए टेक केयर दोस्तों, अपना ध्यान रखिए और मन लगाकर पढ़ते रहिए। ओके दोस्तों, बाय।